महर्षि कर्वे स्त्री शिक्षण संस्था Sitabai Nargundkar college of nursing के तत्वाधान से 2 दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन का भव्य आयोजन किया गया था। इस समय नर्सिंग अनुसंधान को एकीकृत और कार्यान्वित करने के विषय पर चर्चा की गई। महर्षि कर्वे स्त्री शिक्षण संस्था द्वारा आयोजित इस राष्ट्रीय सम्मेलन में दिनांक 12 और 13 अक्टूबर को सुनिश्चित विषय नर्सिंग अनुसंधान को एकीकृत और कार्यान्वित करने के विषय पर चर्चा की गई। गौरतलब है कि इस आयोजन का प्रायोजन महाराष्ट्र विश्वविद्यालय स्वास्थ्य विज्ञान नासिक द्वारा किया गया था। इस समय नेर एरा के निदेशक डॉक्टर आनंद शाचेती ने कार्यक्रम का उद्घाटन किया, जहां उन्होंने संबंधित विषय पर विशेष व्याख्यान दिया। इस समय सम्मेलन कक्ष में लगभग 300 प्रतिभागी उपस्थित थे। सम्मेलन में मौजूद प्रखर प्रवक्ताओं ने डिजिटल अनुसंधान, नवाचार और कार्यालय IPR आदि जैसे विभिन्न विषयों पर चर्चा की। यह कार्यक्रम Datta Meghe institute of higher education and research के प्रोफेसर चांसलर डॉक्टर वेद प्रकाश की और प्राचार्य डॉक्टर रूपा वर्मा, साथ ही साथ टीम वर्क और संकाय सदस्यों, छात्रों की मेहनत से संपन्न हुआ।
देखिए, आज का कार्यक्रम जिस कॉन्फ्रेंस के समारोह के साथ जुड़ा हुआ था, मैं सबसे पहले इस कॉन्फ्रेंस के अंतर्गत जिस विषय को लेकर, जिस रिसर्च के डायमेंशंस को लेकर चर्चा हुई, वो सचमुच एक आवश्यक, बड़ी आवश्यकता की परिपूर्णता का कदम है। जब हम ये कहते हैं कि स्वास्थ्य प्रत्येक नागरिक का अधिकार है और इस अधिकार की परिपूर्णता के लिए क्वालिटी हेल्थ केयर, जिसमें नर्सिंग का भी समावेश है, यह उपलब्ध होना अनिवार्य है, तो उसके लिए रिसर्च की तमाम स्वरों को मुखरित करना, उसके माध्यम से आवश्यक वे एविडेंस जनरेट करना, जिसको लेकर सारी की सारी नर्सिंग प्रैक्टिसेस ये केवल काल्पनिकता के आधार पर न होकर बुनियादी तौर पर एविडेंस के आधार पर हो, और वह एविडेंस केवल अल्प स्वरूप का न होकर रिसर्च की तमाम सैद्धांतिक चिंतनों को लेकर सैद्धांतिक सिद्धांतों के अनुरूप हो, जिससे वह निश्चित तौर पर विश्वसनीय भी हो और वह क्रम रूप से क्रिया किया जाने वाला भी हो, जिसे हम अगर अंग्रेजी में कहते हैं तो it should not only be doable, it should be demonstrable and it should be deliverable and above all it should be credible. इन चारों गमकों की पूर्तता आवश्यक है और इन आवश्यकताओं की परिपूर्णता के लिए जैसी कॉन्फ्रेंस आज आयोजित की गई, जिन विषयों के ऊपर में स्पर्श किया गया, जिन पर गहराई से वैचारिक मंथन हुआ, ये केवल समस्याओं के निरूपण का प्रयोग न होकर इन समस्याओं के प्रति निदान का मार्ग क्या होगा, आने वाले भविष्य के अंतर्गत रिसर्च के निर्धारण के मूल्य क्या होंगे, दिशा क्या होगी, आज उसकी दशा क्या है और उसके लिए उपाय योजनाओं के तहत किन स्तरों पर कार्य करना अनिवार्य है, इसको लेकर न केवल एक व्यापक चर्चा की गई, परंतु एक आवश्यक वे फॉरवर्ड ये निर्धारित किया गया। यह इसकी एक बहुत बड़ी उपलब्धि है और इसके लिए आयोजक और महाविद्यालय का मैनेजमेंट मेरी दृष्टि से अत्यंत बधाई का पात्र है कि उन्होंने एक आवश्यक राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय परिपूर्णता की दृष्टि से इसका सफल आयोजन किया।
मैं doctor Rupa Verma, principal, Sitabai Nargundkar college of nursing, Nagpur. हमारे कॉलेज में ये 2 दिन का नेशनल कॉन्फ्रेंस आयोजित किया गया है, जिसका थीम है implementing and integrating nursing research. ये conference basically nurses, nursing students, जो नर्स हॉस्पिटल में काम करती हैं, जो नर्स एजुकेशन क्षेत्र में काम कर रही हैं, उन सभी के लिए है। Basically this is to create an awareness regarding nursing research के लिए अवेयरनेस होना चाहिए और looking forward for the future, अगर हम अफोर्डेबल हेल्थ सर्विसेज चाहते हैं, हम बेटर हेल्थ सर्विसेज चाहते हैं, तो नर्सेज की जो प्रैक्टिस होती है it must be based on evidence, तथ्यों पर बेस्ड होनी चाहिए। और इसी के बारे में जागरूकता निर्माण करने के लिए यह कॉन्फ्रेंस आयोजित किया गया है। ये conference Maharashtra university of health sciences Nashik द्वारा स्पॉन्सर्ड है। सो this is the, इसमें 400 से ज़्यादा लोगों ने इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया है। 200 से ज़्यादा लोग ऑनलाइन भी हमारे साथ जुड़े थे। इसमें जो स्पीकर्स हैं वो अलग अलग क्षेत्रों से, आउट ऑफ स्टेट के भी काफ़ी लोग हैं and from the state also the best available resource person they came here to enlighten the students regarding nursing research. And बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स रहा है स्टूडेंट्स का, फीडबैक काफ़ी अच्छा मिला है हमें। एंड ये सक्सेसफुल वर्क कॉन्फ्रेंस जो है हमें आगे भी प्रोत्साहित करता है कि हम ऐसे कॉन्फ्रेंसेस और भी nagpur जैसे सिटी में करें। So this was the conference which was planned to develop research attitude among the nursing students, nursing staff and nursing educators. Dr. Rupa Verma, Principal, Sitabai Nargundkar College of Nursing, Nagpur.
नमस्ते, मैं सुनीता कैल्विन, बैंगलोर दयानंद सागर यूनिवर्सिटी से प्रोफेसर आई हूँ ये कॉन्फ्रेंस में रिसोर्स पर्सन बन के। हमें बहुत खुशी हुई है कॉन्फ्रेंस के पार्ट बनने में और ये जो एक्सपेक्टेशंस है रिसर्च के लिए वो बताने के लिए और ये स्टूडेंट्स का एंटिसिपेशन और उनका पार्टिसिपेशन, वो जैसे भी वो लोग सुन रहे हैं, सोच रहे हैं और पार्टिसिपेट कर रहे हैं, हम ये आकांक्षा करते हैं कि वो आगे जाके और नर्सिंग फील्ड में रिसर्च करेंगे और अच्छे से नर्सिंग का नाम बढ़ाएंगे और ये जो कॉन्फ्रेंस में उन लोगों ने सीखा है वो हमेशा के लिए वो आगे बढ़ाएंगे और सबके लिए यूज़फुल रहेगा। Thank you.
Camera person Ajit Kunwar के साथ मनीष टेमरे, BCN news Nagpur.